Hi friends, welcome to my channel Super Trader Lakshya. और यहाँ पे मैं लाया हूँ थोड़ा सा और डिटेल में मार्केट अपडेट मंडे के लिए कि किस तरीके से मार्केट पैन आउट हो सकता है और इसमें हम क्या उम्मीद कर सकते हैं, किस तरीके से हमें गेम प्लान बनाना चाहिए। तो कुछ Stocks के नाम लूँगा, nifty banknifty के बारे में भी थोड़ा सा और डिटेल में गेम प्लान बनाऊंगा और आपको बताऊंगा किस तरीके से आप उससे डील कर सकते हो, क्योंकि इस समय मार्केट में जो पैसा बना के निकल रहा है वही असली गुरु है, बाकी तो सब ढकोसला है, राइट। क्योंकि आपने देखा लास्ट वीक बहुत ज़्यादा ऑप्शन प्रीमियम में डिके था, उसके बाद फ्राइडे को आपने देखा कि ऑप्शन प्रीमियम बहुत तेज़ी से भागे। तो ये जो मार्केट है पिछले हफ्ते था ऑप्शन सेलर का गेम, सडनली फ्राइडे को हो गया ऑप्शन बायर का गेम। अब मंडे से क्या होगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ऑप्शन बाय करके पैसे गंवाए हैं। मैंने मना किया था, अपने हर वीडियो में मना किया था कि आपको इस हफ्ते ऑप्शन बाय नहीं करना है, आप जाके देख सकते हैं पीछे जाके। और फ्राइडे को जो मार्केट ने ब्रेकडाउन किया, तो हम ऑलरेडी उसमें ब्रेकडाउन हमने अपने ग्रुप में भी दिया था, जो हमारा एनालिसिस ग्रुप है, कि मार्केट आज हमने कॉल सेल किया था उस दिन, क्योंकि सेलिंग कर सकते हो आप लेकिन डायरेक्शनल करो, हेज मत करो। और जो लोग हेज करे होंगे उनकी बैंड बज गई होगी, क्योंकि तीन चार गुना जो पुट्स के प्रीमियम है वो भागे हैं। तो आपको एडजस्ट करते रहना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप कल की स्ट्रैटेजी पे आज भी पैसे बना लोगे, आज की स्ट्रैटेजी पे कल काम चलेगा, नहीं, हर दिन आपको दोबारा से रिथिंक और अपने आप को तैयार करना पड़ेगा। और ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। हम अपनी जो अपना प्रोग्राम है उसमें मैंने एक एक चीज़ें डिटेल में बताई हैं, जो हमारा सुपर ट्रेडर प्रोग्राम है। अगर आपको सीखना है, देखिए बिना सीखे तो कुछ नहीं होगा। हम एक लॉट पे पाँच हज़ार छः हज़ार रुपये बना लेते हैं सिर्फ एक्सपायरी के दिन, सिर्फ एक लॉट पे बोल रहा हूँ मैं, दो सौ पॉइंट ढाई सौ पॉइंट तक हम निकाल लेते हैं। सिर्फ क्यों? क्योंकि नॉलेज है। और वो सभी लोग जो मुझ पर ट्रस्ट करते हैं, जो मेरे प्रोग्राम के थ्रू मतलब जा चुके हैं, सीख चुके हैं, उन्हें ट्रस्ट है कि मैं जो बोल रहा हूँ वो सोच समझ के बोल रहा हूँ। लेकिन वही चीज़ मैं उनको बोलता हूँ जो लोग हैं एनालिसिस ग्रुप में लेकिन सीखे नहीं हैं, वो लोग क्या सोचते हैं, नहीं यार मुझे नहीं लगता ऐसा होगा, क्योंकि वो सिंक नहीं है थॉट प्रोसेस का, वो सिंक ज़रूरी है। ठीक है, आपको कोई भी यूट्यूब में वीडियो, कुछ भी फर्जी स्ट्रैटेजी बना, यूट्यूब में 90% स्ट्रैटेजी वाले वीडियो बनाना आसान है, व्यूज पाने के लिए आसान है, लेकिन फर्जी है टोटल, नहीं काम करती। हर दिन सिर्फ एक चीज काम करती है, ट्रेड सेटअप, ट्रेड सेटअप। और मैं आपको तीन सौ पैंसठ दिन में बता दूं, कम से कम आपको सौ सेटअप बनाने पड़ेंगे। कैसे बना पाओगे आप? वो यूट्यूब की स्ट्रैटेजी से बना पाओगे? नहीं पॉसिबल है। तो समझिए सबसे पहली चीज कि आपको जो, जो क्राउड सोच रहा है उससे अलग सोचना पड़ेगा, नहीं तो नहीं सर्वाइव कर पाओगे। पिछले हफ्ते OPTION SELLING में पैसा था, OPTION BUYING में टोटल लॉस था, टोटल लॉस। इस हफ्ते OPTION BUYING में पैसा होगा, ये मैं आपको अभी से बता रहा हूं। OPTION BUYING में अच्छा पैसा बनेगा, डिके इतना नहीं होगा, लेकिन जिसने गवा दिया गवा दिया, जो अब बनाएगा बनाएगा। तो इस तरीके से आपको सीखिए, थोड़ा समझिए और थोड़ा सा दिमाग लगाइए कि यार सब सोच रहे हैं इस तरीके से होगा मार्केट, क्या इस तरीके से होगा? क्योंकि मेजोरिटी टीवी तो हर आदमी देख रहा है, राइट? तो एक करोड़ लोग टीवी देख रहे हैं, एक करोड़ लोग सही हो जाएंगे क्या?
मतलब वो जो एक करोड़ लोग टीवी में देखेंगे वो पक्का मोस्ट प्रोबेबली वो हो सकता है मार्केट उसका उल्टा करे, क्योंकि भेड़ चाल कहते हैं ना, सब एक तरफ भागती हैं, तो बस वही चीज़ है। तो यहाँ पे nifty banknifty का सबसे पहले गेम प्लान मैं आपको बता दूं, स्क्रीन शेयर नहीं कर पाऊंगा अभी भी, आ, लेकिन मैं banknifty में आपको फिर भी बता दूंगा लेवल्स, प्रिसाइज लेवल्स होंगे। 35,000 बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, अगर 35,000 होल्ड करता है कोई दिक्कत नहीं है, मार्केट यहाँ से अभी बाउंस करेगा 35,000 में जा जाके। लेकिन जो हमने बाउंस देखा है फ्राइडे को 35,200 से 200 पॉइंट का बाउंस देखा, जो बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी banknifty कमज़ोर है और हाई लेवल पे फिर से फेलियर इसने दिया है, नया हाई नहीं बनाया है और नया लो तोड़ने के लिए इसको 35,000 का लेवल तोड़ना पड़ेगा। एक बार 35,000 का लेवल टूटा, क्योंकि हम यहाँ पे चार बार आ चुके हैं इस एरिया पे, 35,000 के आसपास हम चार बार आ चुके हैं और हम इसको ब्रेक भी नहीं कर पा रहे, लेकिन हम हाइप को भी फेल कर रहे हैं। तो मेरा ये कहना है कि ये मोस्ट प्रोबेबली एक साइन है कि हाई पे सेल है, सेल है, सेल है, क्लियर सेल है। लेकिन क्या बॉटम में सपोर्ट है? मार्केट बार बार टेस्ट कर रहा है, तोड़ सकता है। अगर ये टूटा तो आपका जो अगला सपोर्ट आएगा 34,500 से लेके 34,000 के आसपास आएगा। मतलब आपका अगर अगले 400 पॉइंट गिव अप हुआ मार्केट तो 1000 पॉइंट फटाक से आएगा। पहली चीज, हाई में कितना हाई जा सकता है आपको 36,100 का रेजिस्टेंस है, वहां पे जाता है, सेलिंग मिलनी चाहिए। Nifty की बात कर लेता हूं मैं, तो Nifty जो है आपका 15,030 है करंटली। यहां पे आपको इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि मार्केट गिरा, इंपॉर्टेंट ये है कि मार्केट अभी भी एक ट्रेंड में है और वो ट्रेंड अपसाइड है। इसको अगर निगेटिव करना है पूरा ट्रेंड को तो उसके लिए आपको 14,950, 940 का एरिया तोड़ना पड़ेगा नीचे के लिए। अगर वो नहीं टूटता है तो मार्केट अभी भी रेंज में है, अभी भी ये अपसाइड जाने की कोशिश करता रहेगा। तो फिलहाल के लिए 14,940 का एक लेवल मान के चलिए, अगर वो ब्रेक होता है तो फिर आपको 300 से 400 पॉइंट का फॉल आएगा। और मैं ये कह रहा हूं कि जो अगला फॉल आएगा वो ज़्यादा ब्रूटल आएगा, खतरनाक वाला आएगा, तो बच के रहिएगा जब भी ऐसा दिखे आपको। रीज़न कुछ भी हो सकता है, मैं मैं फेड नहीं हूँ, ना मैं आरबीआई हूँ, ना मैं कोई बड़ा बिलियन डॉलर का फंड मैनेजर हूँ, लेकिन मैं आपको सिंपल एक चीज़ बोलता हूँ, मैं उनकी तरह सोचने की कोशिश करता हूँ। मैं आपको सिंपल बोल दूँ, मेरे हिसाब से उन लोगों ने अभी शॉर्ट्स को एक्यूमुलेट करना चालू कर दिया है, लॉन्ग को अनवाइंड कर रहे हैं, अपने जो भी पोजीशन प्रॉफिटेबल है उनसे निकल रहे हैं। आप देख सकते हैं ऑलरेडी बहुत सारे स्ट्रॉन्ग स्टॉक से वो दोबारा हाई पे नहीं जा पा रहे हैं, क्योंकि वो हाई पे जाने के लिए बड़े आदमी को उसमें पार्टिसिपेशन करना पड़ेगा, जो कि वो नहीं कर रहा है। लेकिन रिटेलर अभी भी उसको दौड़ाने की कोशिश कर रहा है और यही रीजन है कि वो नया हाई नहीं बना रहा, लेकिन हाँ ठीक ठाक हाई बना रहा है और फिर गिरता है, गिरता बहुत शार्प है। और ये रीजन है जो दिखा रहा है कि रिटेलर एक्शन बहुत ज़्यादा है, रिटेलर पागल की तरह स्टॉक खरीद रहा है और ये एक गलती हो सकती है। अब एक और पॉइंट है कि आपका जो अगला स्टॉक है मेरा वो है आईसीआईसीआई बैंक। तो आईसीआईसीआई बैंक में क्या करना है, अब आईसीआईसीआई बैंक 612 पे है। मेरे हिसाब से ये जो एग्जैक्टली एक ट्रेंड अभी भी फॉलो कर रहा है, लेकिन उसमें ये हर बार सपोर्ट तोड़ रहा है। मेरे हिसाब से 600 के नीचे गया तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी इसके लिए, क्योंकि फिर ये 550, 560 के एरिया तक गिरेगा। मतलब करीब करीब आपको एट नाइन परसेंट का फॉल, जो मैंने आपको banknifty में कहा था कि जो एक 2000 पॉइंट का फॉल आ सकता है, उस फॉल में सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन आईसीआईसीआई बैंक का होगा और अभी भी स्ट्रक्चर इसका कमजोर है। तो आईसीआईसीआई बैंक से थोड़ा सा आप बियरिश के लिए अपना ट्रिगर सेट करके रख सकते हैं। कोई भी बाउंस मिलता है तो 625 के आसपास आपको ये बाउंस दे सकता है ऊपर जाने के लिए अगर आप ट्रेड करना चाहते हो। और अगर आपको सेल करना है तो 600 के नीचे सेल करो, क्योंकि 30-40 रुपीज़ ईजी मिलेगा। फिलहाल 600 के आसपास बाउंस मिलता है छोटा मोटा, तो 15 टू 18 रुपीज़ का अपसाइड है, और अगर सिक्स, 600 ब्रेक करता है तो आपका 40 टू 50 पॉइंट्स का डाउन साइड है। अब आप देख लीजिए आपको क्या करना है, मैं आपको दोनों केस बता दिया। एचडीएफसी एक स्टॉक है, तो एचडीएफसी में क्या प्रॉब्लम है कि ये बुलिश होने की कोशिश कर रहा था, double bottom kind of structure बना रहा था, लेकिन अभी ये फिर से आ गया है सपोर्ट पे, एग्जैक्टली 2550 पे सपोर्ट है। होल्ड कर गया तो बहुत अच्छी बात है। कोई भी बाउंस मिलता है 2600 के आसपास तो वो सेल हो जाएगा। तो 20, अगर आपको नहीं मिलता है बाउंस और आपको फर्स्ट एक डिप मिल जाए मंडे को और फिर उसके बाद आपको लगता है रिकवरी है, तो मेरे हिसाब से 2550, 2540 के आसपास आपको एचडीएफसी अगर वहां से बाउंस होता दिखे तो आपको एक बाउंस मिल सकता है इसमें 2600 का। तो आपको डिपेंड करता है किस तरीके से मार्केट खुलेगा। गैप अप खुलेगा तो आपको चेज नहीं करना है, सेलिंग पोजीशन बनानी है। अगर आपको गैप डाउन खुले छोटा 20-25 पॉइंट्स का तो वहां पे आपको बाय करना है। तो ये एचडीएफसी का गेम प्लान हो गया। अगला जो स्टॉक है वो है रिलायंस। तो रिलायंस में स्ट्रक्चर इंटैक्ट है, अपसाइड का स्ट्रक्चर कायम है। आपका 2120 के आसपास अभी सपोर्ट ले रहा है, ये सपोर्ट लेगा, यहाँ से फिर से बाउंस आएगा और जो अगला बाउंस आएगा 2160, 2170 तक के बाउंस फिर से दिखने चाहिए रिलायंस में। तो रिलायंस ने अभी भी अपना स्ट्रक्चर ब्रीच नहीं किया है, प्रॉपर अपसाइड का स्ट्रक्चर इंटैक्ट है और ये एरिया सपोर्ट का था जहां पे क्लोज हुआ है 2120 के आसपास, और यहां से फिर एक बाउंस मिल सकता है और फिर हम एक हाई बना सकते हैं 2200, 2220 तक के लिए। और किसी भी केस में, किसी भी केस में, अब स्टॉप लॉस की बात है, राइट, ये तो नहीं पता ना, भगवान तो नहीं हूं मैं कि भाई जाएगा ही जाएगा। मैं आपको बोलता हूं अगर इसने बाउंस नहीं लिया, अगर ये बियरिश कब हो जाएगा, अगर ये 2110 के नीचे एक दो घंटे सर्वाइव किया, नहीं जा रहा है ऊपर, तो फिर आपको ये एक फॉल दे सकता है 2060 तक के लिए। तो ये पॉसिबिलिटी हो गई रिलायंस के लिए। अब जो आखिरी स्टॉक मैं लूंगा आपका एसबीआई लूंगा। क्यों ले रहा हूं ये स्टॉक, इसके बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इसने अपना स्ट्रक्चर ब्रीच करना स्टार्ट कर दिया है, जो गैप है उसको फिल करने की कोशिश कर रहा है। मुझे ऐसा लगता है, मैंने पिछले हफ्ते भी कहा था कि ये ब्रीच कर चुका है, ये मोस्ट प्रॉब्ली 360 की तरफ जा रहा है। तो मेरे हिसाब अभी मैं इंटैक्ट हूँ उस टारगेट के लिए और ये 355, 340 तक के लेवल्स भी आ सकते हैं। तो जो दो स्टॉक हैं बैंक के जो बहुत प्रोन है, जो बहुत खतरनाक तरीके से रेडी हो रहे हैं, जो इनिशिएट कर सकते हैं इस फॉल को नीचे की तरफ, वो होगा एसबीआई और आईसीआईसीआई बैंक। दोनों हैवी वेट हैं तो ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, तो इन पे नजर रखना। एक और स्टॉक लेता हूं मैं, तो मैंने बहुत सारे स्टॉक ले लिए हैं, I hope लोग समझेंगे वैल्यू, मैं हमेशा ऐसा नहीं कर सकता, मैं आज कर रहा हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब होना चाहिए दम से, और लाइक और शेयर भी होना चाहिए, वरना अगली बार से दो स्टॉक से ज़्यादा नहीं आएंगे। इन्फोसिस है स्टॉक, इन्फोसिस ने डबल टॉप बनाया है। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे कि यार इन्फोसिस तो बहुत ऊपर जा रहा है, भाग रहा है, लेकिन एक चीज़ याद रखिए कि ये स्ट्रक्चर जो होता है डबल टॉप, ये बियरिश होता है, ये बुलिश नहीं होता है। और ये दिखाता है कि ओवरऑल जो यूफोरिया था, हमने इसको लास्ट वीक अपसाइड में बाइक ले दिया था 1290 के आसपास। 1290 से आप देख सकते हैं 1390, सौ रुपए का टारगेट पूरा हुआ है, ऑलमोस्ट 7%। और अगर आपने वीडियो मेरा रेगुलर देखा है तो आपको पता है मैं इसमें बुलिश था, आईटी में बुलिश था और इन्फोसिस में मैंने 1390 की बात की थी। अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे मेरे हिसाब से अगर गैप अप मिलता है तो वो सेल हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे अगर आपने अच्छा खासा टारगेट पूरा कर लिया है तो निकल जाइए। अगर आपका अभी भी टारगेट मन नहीं भरा है तो फिर आप दोनों साइड के लिए रेडी रहना पड़ेगा। आप ऐसा नहीं सोच सकते कि नहीं यार गिरेगा नहीं, ये उठेगा ही उठेगा, ऐसा नहीं है। अगर गैप अप मिलेगा तो मोस्ट प्रॉब्ली सेल ऑफ हो जाएगा और यहाँ से थोड़ा बहुत करेक्शन आईटी में मिल सकता है। अगर ये ब्रेकआउट स्ट्रक्चर बनाता है तो इसको गैप अप के बाद देखिए, अगर ये गैप अप हुआ तो सेल ऑफ होगा। अगर ये गैप डाउन होता है, कितना गैप डाउन होता है 1360 के आसपास, तो हो सकता है ये अपसाइड के लिए एक स्ट्रक्चर बना रहा है। तो स्ट्रक्चर क्या बनाता है ये देखना पड़ेगा, लेकिन गैप डाउन होता है तो मुझे लगता है हाई बनाएगा। अगर गैप अप होता है तो फिर ये टॉप है, डबल टॉप का स्ट्रक्चर है और वहां से फिर आपको ये थोड़ा दिन परेशान करेगा। वो जो गैप अप होगा वो निकलने की अपॉर्चुनिटी होगी। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आई होप मैंने काफ़ी चीज़ें बताई, काफ़ी क्लैरिटी दे दी आपको टारगेट्स के बारे में। नैस्डैक अभी भी वीक है, डाउ जोन्स में मूवमेंट है ऊपर की तरफ का, लेकिन जो यील्ड्स हैं, जो सबसे बड़ा वहां प्रॉब्लम है, जो इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, इंडिया में इन्फ्लेशन आपने डेटा देखा है बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और मुझे नहीं लगता कि आरबीआई रेट नीचे रख सकती है, क्योंकि रेट नीचे रखना सिर्फ एक इंसान को बेनिफिट दे रहा है, वो है बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट और बड़े जो भी लोग हैं, क्योंकि वही लोग सबसे ज़्यादा चार चार परसेंट पे लोन उठाते हैं और वो भी वापस नहीं देते। हम लोग वापस नहीं लौटाएंगे तो घर आके कॉलर पकड़ के लेके जाएंगे, ये हालत है। तो आप सोच लीजिए किसके लिए रेट कम होते हैं। रेट कम हमेशा होते हैं। आप क्रेडिट क्रेडिट कार्ड है आपके पास, आपके पास सेविंग अकाउंट से आप देख लीजिए कितना पैसा मिल रहा है। तो ये सच है दुनिया का, ठीक है, कोई एक्सेप्ट करे ना करे, बोले ना बोले, लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि आरबीआई को देर सवेर लोगों की बात सुननी पड़ेगी, वरना लोग, गरीब आदमी मरेगा। सीरियसली बोल रहा हूं, क्योंकि भुखमरी बहुत बुरी चीज होती है और इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन 5% नहीं है इस समय, 20% है इन्फ्लेशन, क्योंकि आप जो भी चीज देखिए उसके रेट पिछले 15 दिन में ऑलमोस्ट 50% बढ़े हैं। सब्जियों के दाम में बात कर रहा हूं, सिंपल, ठीक है, आलू टमाटर प्याज, गरीब आदमी को इससे मतलब होता है। तो मुझे लगता है आरबीआई अगर सीरियसली कान खोल के सुनती है तो एक्शन लेगी, अगर नहीं सुनती है और बड़े आदमी का सुनती है तो चुपचाप बोलेगी इन्फ्लेशन इज अंडर कंट्रोल। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आई होप पूरा जो भी नैरेटिव है मेरे कंट्रोल में था। अच्छा लगा वीडियो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.